Ukadiche modak बनाने के लिए सबसे पहले हमें उसका स्टफिंग बना लेना है। तो एक पैन में मैंने एक छोटा चम्मच घी लिया है, उसमें हमें एक छोटा चम्मच खसखस लेनी है और इन्हें अच्छे से भून के लेना है। अब इसमें हमें एक कप फ्रेश ग्राइंड किया हुआ या ग्रेट किया हुआ कोकोनट डालना है और इन्हें अच्छे से मिक्स करके लेना है। इसमें अब मैं आधा कप Jaggery डालूंगी। यहाँ पे गुड़ हमें ज़्यादा यूज़ करना है क्योंकि हमें स्टफिंग ज़्यादा थोड़ा सा मीठा बनाना है, क्योंकि ये जो उकड़ी का मोदक होता है इसमें rice flour हम यूज़ करते हैं जिसे अपना खुद का स्वाद नहीं होता है। तो स्टफिंग हमें मीठा बनाना है तो ही वो अच्छा लगेगा मोदक। इसमें अब हम एक छोटा चम्मच जायफल का पाउडर और एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे। इससे स्टफिंग को बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और ये टेस्ट में बहुत बढ़िया लगेगा। तो ये सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके भून के लेना है और फिर जब ये अच्छे से कुक हो जाएंगे, थोड़े से ड्राई हो जाएंगे, तब हमें गैस को ऑफ कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। हम अब गैस को ऑफ करेंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसे प्लेट में निकाल के इसे थोड़ी देर हमें ठंडा करना है, एक दस मिनट तक, और फिर हमें मोदक का डो बना के लेना है। अब हमें मोदक का डो बना लेना है। तो एक बर्तन में हमें पानी लेना है। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लिया है। उसमें हम एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच घी डालेंगे और इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अब हम पानी को उबाल आने तक वेट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पानी को उबाल आया है। इसमें अब हम डेढ़ कप चावल का आटा डालेंगे और इसे तुरंत मिक्स करके गैस को ऑफ कर देंगे। जितना हमारा चावल का आटा है हमें उससे थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे पानी यूज़ करना है। माने कि अगर आपका चावल का आटा 200 ग्राम है तो फिर पानी आपको 220 ml तक यूज़ करना है। अब ये ukadiche modak जो हम बना रहे हैं ये rice flour के हैं, इसीलिए हमें इसकी rice flour की मतलब चावल के आटे की पहले उकड़ लेनी है, पहले स्टीम करके लेना है उसे और फिर हमें इसके मोदक बना लेने हैं। तो इस तरह से हमें इसे 10 मिनट तक कवर करके रखना है और फिर इसको हमें नीड करके लेना है। तो यहाँ पे मैंने ये मसलिन क्लॉथ यूज़ किया है। तो इस पे हम ये जो चावल का आटा हमने जो स्टीम करके लिया है तो उसे हम निकाल लेंगे और इसे अच्छे से मसल के लेंगे। मैंने यहाँ पे ये मलमल के कपड़े का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि ये जो चावल का Steamed आटा है ये बहुत गर्म है, तो इसमें से स्टीम इजीली पास आउट हो सकती है और हमें मसलने में इसका आसानी से हम यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास ऐसा कोई कपड़ा हो तो आप यहाँ पे उसका ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर नहीं हो तो फिर डायरेक्टली प्लेट में लेके भी आप इसको अच्छे से गूंद सकते हो, मसल के इसका सॉफ्ट डो बना सकते हो। तो इस तरह से इसे मसल के फिर वापस इसे हम प्लेट में ले लेंगे निकाल के।
अब इसे प्लेट में लेने के बाद वापस हमें नॉर्मल पानी का यहाँ पे थोड़ा सा यूज़ करना है और फिर इसे अच्छे से वापस सॉफ्ट मसल के लेना है। हमें डो बिल्कुल सॉफ्ट चाहिए ताकि हम जब मोदक बनाएँ तो उसमें क्रैक्स ना डेवलप हो। अगर आपका डो सॉफ्ट होगा तो फिर आपके मोदक बहुत अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पर हमारा मोदक का डो और स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। तो हमें इस गूंदे हुए आटे के छोटे छोटे ऐसे बॉल्स बना के उसके मोदक बना लेने हैं। मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँगी उसे कैसे शेप करना है हमें। तो इस तरह से बिल्कुल पतला सा कवर बनाना है मोदक का हमें। बिल्कुल पतला कवर बनाना है तो ही आपको स्टफिंग का स्वाद अच्छा आएगा। इस तरह से उसे शेप देना है, राउंड शेप, पतला सा। तो यहाँ पर ये कवर बिल्कुल रेडी है। अब इसे ऐसे हाथ पे पकड़ के इसे उंगलियों की मदद से हमें इसके प्लेट्स बना लेने हैं। चारों तरफ इसके प्लेट्स बना लेने हैं सबसे पहले। ये प्लेट्स बनाते वक्त अगर आपको ऐसा लगे कि इसमें क्रैक्स डेवलप हो रहे हैं तो आप हल्के से पानी का यूज़ करके इसको वापस से गूंद के बॉल को, आटे के बॉल को वापस आप इसका मोदक बना सकते हो। फिर आपके अच्छे से प्लेट्स आ जाएँगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ये शेप दे के मोदक को रेडी किया है। अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। तो स्टफिंग आपको इसमें भरपूर भरना है तो ही ये मोदक का स्वाद अच्छा आएगा। और याद रखना यहाँ पे स्टफिंग आपका मीठा होना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से स्टफिंग को आपको अच्छे से प्रेस करके लेना है चारों तरफ से और फिर ऐसे इसको मोदक को क्लोज़ करना है। हल्के हाथ से चारों तरफ से घुमा के इसे फिर आपको क्लोज़ कर लेना है।
तो इस तरह से आपको मोदक को कवर करना है। उसके बाद ये जो प्लेट्स है उसे ऐसे प्रेस करके हाइलाइट्स करने हैं और फिर ये जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा है वो आपको निकाल लेना है और फिर इसे अच्छे से ऐसे मोदक को शेप देना है। तो इसी तरह से हम यहाँ पे सारे मोदक बना लेंगे। अगर आपका आटा सॉफ्ट होगा तो ही आप ये मोदक अच्छे से बना पाएंगे। तो ये जो उकड़ी के मोदक होते हैं ये दो टाइप्स के होते हैं। ये चावल के आटे से भी बनते हैं और गेहूं के आटे से भी बनते हैं। बस बनाने का जो प्रोसेस है, स्टेप्स है, वो थोड़े से अलग है। तो जो आटे के मोदक है वो भी टेस्ट में बहुत अच्छे लगते हैं। मैं उसकी भी लिंक आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी, वो भी आप चेक कर लेना। तो यहाँ पे इस तरह से इसे शेप देना है और ऐसे ही करके हम सारे मोदक यहाँ पे रेडी कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे सारे मोदक बनके यहाँ पे रेडी है। आपको स्टीमर में रखते वक्त मोदक के बेस को थोड़ा सा पानी अप्लाई करना है और इन्हें आप थोड़ा सा घी भी लगा सकते हो जब आप स्टीम करने के लिए रखोगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन आज मैं यहाँ पे घी और केसर का यूज़ कर रही हूँ। ये घी और केसर से मोदक को बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे अवॉइड भी कर सकते हो। जब ये स्टीम करने के लिए रखोगे तो इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा मोदक का, घी और केसर से। तो आज मैं इसका यूज़ करूँगी यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने सारे मोदक को घी और केसर लगा के रेडी कर लिया है। अब हम इसे स्टीमर में स्टीम करने के लिए 12 से 15 मिनट तक रख देंगे। तो यहाँ पे हमारे सारे मोदक स्टीम होके रेडी है। इन्हें अब हम निकाल के देखेंगे। तो आप देख सकते हो ये केसर से इन्हें बहुत अच्छा कलर आया है। घी और केसर से मोदक को कलर और स्वाद दोनों भी बढ़िया आते हैं। तो इन्हें अब हम प्लेट में निकाल लेंगे।
तो ये जो Ukadiche modak है, ये बनाने में बिगनर्स के लिए थोड़े से डिफ़िकल्ट लगेंगे, लेकिन उन्हें भी प्रैक्टिस के बाद आसानी होगी ये मोदक बनाने में। तो Ukadiche modak जो होते हैं वो गेहूं के आटे से और चावल के आटे से दोनों से बनते हैं और दोनों के भी फ्लेवर्स बहुत बढ़िया होते हैं। तो आप ये मोदक घर पे ज़रूर बना के देखना और मेरी रेसिपीज़ अगर आपको अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना।